सबी लोग का मेरे चैनल Advanced Study Hub में दोस्तो जलगाओं और डिस्ट्रिक हेल्ट सोसाइटी द्वारा यहां पर वेकेंसी निकाली गई है एने चैनल के अंदर कर दिये प्रोग्राम यहां पर होता है और इसमें जो हम डिसकस करने वाले हैं स्टाफ नर्स की जो वेकेंसी है ठीक है इसमें क्या क्या मागा गया देखिए दोस्तों यहां पर स्टाफ नर्स की वेकेंसी है इसमें जो वेकेंसी बगरा आई है और भी इसमें वेकेंसी है ठीक है सबसे पहले यही वाला पर हम यहां पर डिसकस कर लेते हैं 15 से लेके यहां पर 23 वाला ठीक है तो यहां पर कांटेंट के लिए हैं, कांसिलर के लिए हैं, फेरा मेडिकल वरकर हैं पारमेसिस्ट है ठीक है, असिस्टेंट प्रोग्रावं और यहां पर डेंटल हाइजिनिस्ट डेंटल टेकनिशन उसी सबसे कुछ में यहां पे experience नहीं मागा गया है जैसे ये वाली post है ये वाली post है ये वाली post ठीक है इन में experience नहीं मागा गया है और बाकी की जो है यहां पे एक साल का experience मागा गया है यहां पे और एक साल का experience counselor में मागा गया है फार्मेसिस्ट में भी और एक साल का program assistant में dental hygien ऑपर टीजने पी इसको यहां पर टीजनी तरही के सतके और है यहांपे जो वेकांसी आई गहीं है और यहाँ आपर यहांपे बोगन पीन हमने दिसकास किया है की है, pediatrician की है, anesthetist की है और यहां medical officer, dentist बगरा यहां पर जितनी भी vacancies है आप लोग यहां पर देरी दे रहे हैं अगर आपके पास qualification है, ठीक है, ऊपर जितनी भी vacancies है, इनकी qualifications है और जिन में experience माद आया है, experience है तो आप लोग इस form को यहां पर fill कर सकते हैं, ठीक है, यह सारी उने देख लिया है, screenshot लेकर भी आप सबी लोग उसको पर सकते हैं, दीरी दीरे, और यहां पर 12, 13 और 14 यह तीन और रह गया है, तो यह वाला पर देख लिया है, ठीक है, psychologist, opthermist, optometrist, psychiatrist, ठीक है, psychiatrist, यह सारी के सारी यहां पर है, sorry, physiotherapist है, psychiatrist मैं उसको बल रहा हूँ, ठोड़ा गरत पड़ लिया है, मैंने, तो यहां physiotherapist वगरा यहां पर जितनी भी है, सारी के सारी vacancy यहां पर निकाल दी गई है, ठीक है, psychologist के लिए यहां पर कोई भी experience नहीं मागा गया है, बात की जितनी भी qualification है, related है, इन सीजों से, और यहां पर जो भी vacancy है, उन से यहां पर, degree यहा अपकी category है, तो आप लोग उसे आप से इसको fill कर सकते हैं, ठीक है, इतनी यह अदर vacancy तो नहीं है, लेकिन हाँ एक मौका तो है आपके पास, तो आप इसको आपके fill करिए, और इसमें एक बहुत ही जरूरी बात मैं आपको अधाता हूँ, यह तो मैंने आपको बता दिया, यह सारा का सारा जो है, यह offline form आपको बरना है, ठीक है, इसकी जो piece रहने वाली है, 100 और पे रहेगी, reserve category के लिए, और बाहर के candidates जो रहेंगे, उनके लिए यह यहाँ पे 1500 रुपे हैं, जो भी reserve category है, और यहाँ 1500 रुपे जो है, बाहर के राज्यों के जितने भी candidate हैं, उनके यहाँ पे 1500 रुपे लगेगी, और जो भी reserve category के हैं, उनके लिए भी यहाँ पे 1500 रुपे लगेगी, और यह जो piece बगरा रहेगी, इसके आपको demand draft बनवाना पड़ेगा, district health office, new building, जिला परीशत, जलगाओ, इसके नाम पे यह बनेगा, और bank इसमें जाएगा, तो यह आप ल 11th month का यह period होगा, और 11th month तक आप लोगों काम अगर अच्छा रहा तो उसको बढ़ा दिया जाएगा, वैसे यह जितना भी program रहता है, extend कर दिया जाता है, बढ़ा दी जाती है, क्योंकि staff की बहुत ही जादा कमी है, हर किसी sector में चले जाएए, तो यहाँ पे staff बहुत कम है, तो जितने भी workers रहते हैं, उनको वहाँ पे permanent कर लिया जाता है, अगर उनका काम वहाँ पे अच्छा पाय जाता है, और यहाँ पे देखने वाली बात एक और है यहाँ पे, तो इसका यह जो form होगा, offline भरा जाएगा, और इसमें जो vacancies बगरा है, यह post बढ़ भी सकती है, और जाएगे कहीं भी, तो यह form को यहाँ पे print करा दीजे, और जो भी समें डीटेल मागे गई है, आपका name, name, detail बगरा जितनी है इसमें, सब क सब पिल करके, जल्द से जल्द इसको भर दीजे, और इसकी जो date बगरा है, तो वो मैं आपको discuss कर लेता हूँ, एक बार date के बारे मे लोग को बरवाना है, तो आप लोग उसको भर सकते हैं, और इसमें ये जो exam जो होने वाला है, इसमें मैं आपको बना देता हूँ, आपको shortlisted किया जाएगा, और shortlisted के बाद क्या होगा यहाँ पे, आपका interview भी होगा, ठीक है, shortlisted के बाद यहाँ पे interview होगा आपका, और आपक comment box में पूछ सकते हैं, कोई भी सवाल किसी भी वक्त किसी भी समय, तो मैं आपको सवाल कर वाँ पर जवाब दे दूँगा, लेकिन हाँ, आपका सवाल जो है genuine होना चाहिए, अगर वो genuine है, तो मैं उसका reply जरूर करूँगा, और यहाँ पे जितने भी vacancies हैं, आप सभी लोग के लिए यहाँ पे है, ठीक है health department की job है, मेरे साब से यह form को भरना चाहिए आप सभी लोग को, और यहाँ पे एक मौका यहाँ पे आपको लोग को मिला है, तो यहाँ पे इसको गवाना नहीं चाहिए, तो अपना यह जो update है, इसको अंत करती हुए यही काऊंगा, यह वीड आपको आगे मिलता रहेगा, और यह जितना भी update आएगा, वो भी मैं आपको बता दूँगा, तो मिलता हूँ आप से अगली वीडियो में, thank you so much.